अस्सलाम वालेकुम दोस्तों तो आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही ज़बरदस्त और मज़े के बनने वाले dal pakwan recipe, जो बहुत ही झटपट और जल्दी बनकर रेडी हो जाते हैं फ्रेंड्स, और बहुत ही आसान है इसको बनाना। तो वीडियो को बिना स्किप के पूरा देखिए, अगर आपको रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो देखिए, सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक बोल ले लिया है, जिसमें हमने दाल लेना है। यहाँ पर मैंने एक कप चने की दाल ले ली है, इसको हम बोल में डाल लेंगे। अब यहाँ पर एक कप चने की दाल ली है मैंने, तो आधा कप यहाँ पर मूंग की दाल ली है। तो फ्रेंड्स, आप चाहे तो सिर्फ चने की दाल से भी इसको बना सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर आधा कप मूंग की दाल डाल रही हूँ, जिससे इसमें क्या है, बाइंडिंग अच्छी आएगी हमारे दाल में। अब इसको हम क्या करेंगे, अच्छे से धो लेंगे। तीन से चार पानी से हमने दालों को अच्छे से धो लेना है। तो देखिए, दालों को मैंने अच्छे से धोने के बाद अब हम इसमें डाल लेंगे पानी। तो पानी डालने के बाद फ्रेंड्स, हम यहाँ इसको ढककर छोड़ देंगे। तकरीबन मैं इसको एक से डेढ़ घंटे के लिए भीगने के लिए रख रही हूँ। अगर आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं है तो आप आधे घंटे के लिए गर्म पानी डालकर इसको भिगा सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर एक से डेढ़ घंटा हो गया है, दालें हमारी बहुत अच्छे से भीग गई है, देख सकते हैं आप, अच्छे से ये फूल गई है। देखिए, मैं इसको तोड़ रही हूँ हाथ से तो अच्छे से ये टूट रही है। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें जो पानी है ना दाल में का, वो पानी निकाल लेंगे। पानी निकालने के बाद देखिए इसको हम डाल लेंगे कुकर में। तो देखिए यहाँ पर एक कुकर ले लिया है मैंने, जो दाल है ना सारा इसमें डाल लेंगे हम पानी निकालने के बाद। तो देखिए सारी दाल को मैंने अच्छे से इसमें डाल लिया है। अब हम इसमें डाल लेंगे पानी। तो यहाँ पर फ्रेंड्स पानी आप कितने पानी में गलती है दाल आप देखकर इसमें डाल सकते हैं। तो यहाँ पर तकरीबन मैं इसको कुकर में गला रही हूँ ना, तो तकरीबन मैंने इसमें दो ग्लास पानी डाल लिया है। अब हम इसमें डाल लेंगे यहाँ पर आधी छोटी चम्मच इसमें डाल लेंगे हम हल्दी पाउडर। तो देखिए अब हम इसमें डाल लेंगे एक से डेढ़ चम्मच यहाँ पर नमक डाल लेंगे। तो यहाँ पर नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल लीजिए फ्रेंड्स। तो देखिए नमक डालने के बाद अब हम इसमें डाल लेंगे एक चम्मच तेल डाल लेंगे, ताकि जब दाल सीटी होगी ना तो दाल बाहर नहीं आएगी। तेल डालने से अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद इसके ढक्कन को लगा लेंगे और इसको गैस पर रख लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, गैस पर रखने के बाद हम इसको चार से पाँच सीटी आने देंगे, यानी कि तब तक हमारी दाल गल जाएगी, तब तक हमने इसको पका लेना है यहाँ पर। तो यहाँ पर हमारी दाल जब तक गलती है, यहाँ पर देखिए हम पकवान के लिए आटा भिगा कर रेडी कर लेंगे। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर एक बर्तन ले लिया है, जिसमें हमने डाल लेना है दो कप मैदा डाल लेंगे हम इसमें। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने मैदे को अच्छे से छान कर डाल लिया है, दो कप मैदा डाल लिया है मैंने। अब इसको हम अच्छे से क्रिस्पी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है आधा कप सूजी लिया है यहाँ पर। तो देखिए बारीक वाली सूजी है, ये सारी सूजी हम इसमें डाल लेंगे। तो देखिए सूजी डालने के बाद अब हम इसमें डाल लेंगे आधी छोटी चम्मच यहाँ पर मैंने अजवाइन ले ली है। हाथ पर डालकर हम इसको क्रश करते हुए डाल लेंगे अजवाइन को। तो देखिए अजवाइन डाली है मैंने। अजवाइन डालने के बाद देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हम डाल लेंगे आधी छोटी चम्मच इसमें ज़ीरा डाल लेंगे, साबुत ज़ीरा डाल लेंगे। और इसमें डाल लेंगे हम एक छोटी चम्मच नमक। तो नमक यहाँ पर अपने टेस्ट के हिसाब से डाल लीजिए। अभी सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद देखिए फ्रेंड्स, अब हम इसमें डाल लेंगे आधा कप तेल डाल रही हूँ मैं इसमें, जिससे ना हमारे पकवान बहुत ही क्रिस्पी बनेंगे। हमने इसमें सूजी भी डाली है ना, तो इससे हमारे पकवान जो है बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनेंगे। तो देखिए यहाँ पर तेल डालने के बाद अच्छे से हमने इसको मिक्स कर लेना है यहाँ पर।
तो देख सकते हैं आप अच्छे से यहाँ पर ये मिक्स हो गया है। तो अब क्या करेंगे हम यहाँ पर थोड़ा थोड़ा सा पानी डालते हुए ना अच्छे से इसका एक सख्त डो बना लेना है। जैसे हम रोटी के लिए आटा भिगाते हैं ना, उससे थोड़ा सा सख्त डो होना चाहिए इसका। तो देखिए अच्छे से मैंने इसका डो बना लिया है यहाँ पर। आटा हमारा बहुत अच्छे से भीग गया है फ्रेंड्स। एक बार फिर से इसको गूंद लेंगे और इसको ढक कर रख देंगे तकरीबन पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट होने के लिए छोड़ देंगे हम इसको। तो यहाँ पर जब तक ये आटा रेस्ट होता है ना, जब तक हमारी दाल को हम चेक कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने चार से पाँच सीटी आने दी थी यहाँ पर दाल को और उसके बाद फ्लेम को मैंने बंद कर लिया था। प्रेशर अपने आप रिलीज़ हो गया है तो यहाँ पर दाल को हम चेक कर लेंगे। तो देखिए दाल ये अच्छे से गल गई है, आप देख सकते हैं, लेकिन पूरी तरीके से नहीं गलना चाहिए। यहाँ पर मैं देखिए एक दाल घोटनी से इसको मैं घोट रही हूँ तो यहाँ पर पूरी तरीके से हमने दाल को मैश नहीं करना है थोड़ी थोड़ी सी दाल इसमें दिखनी चाहिए। तो देखिए यहाँ पर बहुत थिक लग रही है मुझे तो यहाँ पर मैंने इसमें थोड़ा सा पानी डाल दिया है, बिल्कुल थोड़ा सा। तो ये बहुत ज़्यादा पतली भी नहीं होती है फ्रेंड्स, इस तरीके की हमें चाहिए दाल यहाँ पर। तो मैं इसकी कंसिस्टेंसी आपको बताऊँगी, ये देखिए। और यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, दाल हल्की हल्की सी नज़र आ रही है तो हमने इतना ही इसको घोट लेना है यहाँ पर। तो देखिए यहाँ पर ये दाल अच्छे से रेडी है तो चलिए अब हम इसमें तड़का लगाएँगे। तो देखिए तड़का लगाने के लिए मैंने गैस पर एक पैन रख लिया है, जिसमें हमने डाल लेना है दो बड़े चम्मच घी इसमें डाल लेंगे। तो ये घी से बहुत अच्छी होती है फ्रेंड्स, घी का तड़का हम लगाएँगे ना तो दाल बहुत अच्छी बनेगी। तो देखिए घी गर्म होने के बाद इसमें हम डाल लेंगे एक छोटी चम्मच साबित ज़ीरा डाल लेंगे, आधी छोटी चम्मच इसमें डाल लेंगे हींग। ज़ीरे को अच्छे से तड़कने के बाद देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने आठ से दस लहसुन की कलियाँ ले ली थी, बारीक कट कर लिया है इसको और थोड़ा सा अदरक को ग्रेट कर लिया है। तो ये अदरक लहसुन डालने के बाद अच्छे से फ्राई कर लेंगे इसको। तो फ्लेम को लो कर लिया है फ्रेंड्स मैंने यहाँ पर लो फ्लेम पर हम ये सारी चीज़ों को पकाएँगे। तो देखिए अदरक लहसुन अच्छे से पकने के बाद अब हम इसमें डाल लेंगे आधी छोटी चम्मच यहाँ पर हल्दी पाउडर डाल लेंगे। अब यहाँ पर डाल लेंगे आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल लेंगे और दो हरी मिर्च को बीच में से स्लिट कर लिया है मैंने और दो सूखी लाल मिर्च डाल लेंगे। अब फ्लेम को बंद कर लेंगे। सारी चीज़ों को अच्छे से फ्राई होने के बाद यहाँ पर ये तड़के को हम दाल में डाल लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर दाल में हम ये तड़का डाल लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये दाल हमारी रेडी है, लेकिन पूरी तरीके से रेडी नहीं है। जब हम इसको सर्व कर लेंगे ना, तब ये पूरी तरीके से दाल रेडी होगी। जब हम सर्विंग के बाद इसके ऊपर से जो चीज़ें डालेंगे ना, उससे हमारी दाल बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से रेडी हो जाएगी फ्रेंड्स। तो देखिए ऊपर से थोड़ा सा हरा धनिया डाल लेंगे। अब ये दाल को हम ना साइड में रख लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारी दाल बनकर रेडी है। अब हम बनाएँगे हमारे पकवान जो हमने आटा भिगा कर रख लिया है, हम पकवान को बनाकर रेडी कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर आटा हमारा अच्छे से रेस्ट हो गया है। एक बार फिर से हम अच्छे से इसको गूंद लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं आटा बिल्कुल भी नरम नहीं है ये। अगर आटा नरम होगा ना तो जब हम इसको बेलेंगे ना तब हमें सूखा आटा डालना पड़ेगा, लेकिन यहाँ पर बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो देखिए यहाँ पर मैंने थोड़ा थोड़ा सा आटा ले लिया है। अब जैसे हम रोटी बनाते हैं ना, उससे थोड़ा सा हम यहाँ पर छोटी इसको बनाकर रेडी कर लेंगे। तो देखिए अच्छे से यहाँ पर इसको बेल लेंगे हम इस तरह से।
तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने इसको अच्छे से बेल लिया है। जैसे हम पूरी बनाते हैं उससे थोड़ा सा बड़ा हमने बेलना है और रोटी से थोड़ी सी छोटी। तो देखिए यहाँ पर मैंने इसको अच्छे से बेल लिया। अब इसकी थिकनेस आप देख सकते हैं, ये बिल्कुल भी मोटा नहीं होना चाहिए, ये थोड़ा सा पतला होगा तभी ये अच्छे से क्रिस्पी बनेगा। तो देखिए अब क्या करेंगे, हम एक फोक ले लिया है मैंने, फोक से हम इसको अच्छे से होल बना लेंगे इसके ऊपर। तो देखिए अच्छे से हमने इस तरीके से कर लेना है, क्योंकि तेल में जाने के बाद इस तरह अगर हम फोक फोक से होल डालेंगे ना तो तेल में जाने के बाद ये फूलेगा नहीं। तो देखिए अच्छे से मैंने यहाँ पर इसको फोक से कर लिया है, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर हमारा एक पकवान रेडी है, तो इसको रख लेंगे हम एक प्लेट में और दूसरे भी हम यहाँ पर इसी तरीके से बनाकर रेडी कर लेंगे। तो ये बहुत ही जल्दी और झटपट बन जाते हैं फ्रेंड्स। तो आपने देखा बिल्कुल भी यहाँ पर मुझे सूखा आटे की ज़रूरत नहीं लग रही है। तो यहाँ पर देखिए अब सारे हम इसी तरीके से बनाकर रेडी कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर सारे हमने इसी तरीके से बनाकर रेडी कर लिया। तो चलिए अब हम इसको फ्राई करेंगे। तो देखिए कढ़ाई में मैंने तेल को अच्छे से गर्म कर लिया है। तेल हमारा बहुत अच्छे से गर्म होना चाहिए फ्रेंड्स। तो देखिए एक एक करके ये पकवान हम इसमें तेल में डालते जाएंगे और अच्छे से फ्राई करते जाएंगे। तो देखिए अगर आपके यहाँ पर पूरी ये फूलती है तो आप इस तरीके से इसको प्रेस कर लीजिए और प्रेस करते हुए इसको फ्राई कर लीजिए, तो ये बिल्कुल भी नहीं फूलेगी। तो देखिए पलट लेंगे हम इसको और अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पर इसका कलर बहुत अच्छा आना चाहिए फ्रेंड्स, गोल्डन ब्राउन होना चाहिए, तब तक हमने इसको फ्राई करना है। तो यहाँ पर इसको हमने मीडियम टू हाई फ्लेम पर ही फ्राई करना है, लो फ्लेम पर हमने इसको फ्राई नहीं करना है। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, आप इसका कलर देख सकते हैं और बहुत अच्छा इसका कलर आ गया है और ये बहुत ही क्रिस्पी है। तो जब ये गर्म होंगे ना तब सॉफ्ट होंगे, जैसे ही ये ठंडे हो जाएंगे ना बहुत अच्छे से क्रिस्पी हो जाएंगे ये। तो एक एक कर कर हम सारे इसी तरीके से फ्राई कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आ रही है ना तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिए। तो देखिए इस तरह से अगर ये आप दाल पकवान बनाएंगे ना आपके घर में आप बहुत ही सबको पसंद आएगा। मेरे घर में तो ये सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद आया था। तो देखिए यहाँ पर सारे मैंने अच्छे से इसी तरीके से फ्राई कर लिए, हमारे पकवान सारे फ्राई होकर रेडी है। तो चलिए अब हम इसको सर्व कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए एक बोल ले लिया है मैंने जिसमें हमने दाल को सर्व कर लेना है। तो देखिए अब हम इसको दाल को इसमें सर्व कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, दाल को यहाँ पर सर्व करने के बाद जब हम इसके ऊपर जो चीज़ें डालते हैं ना, उससे क्या है, हमारी ये जो दाल पकवान है ना, हमारे दाल का टेस्ट बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाएगा फ्रेंड्स और बहुत ही मज़े की हमारी ये दाल रेडी होगी। तो देखिए यहाँ पर मैंने दाल को निकाल लिया है बोल में। अब इसके ऊपर से डाल लेंगे हम यहाँ पर, यहाँ पर मैं डाल रही हूँ थोड़ी सी बारीक कटी हुई प्याज डाल लेंगे हम इसमें। तो देखिए प्याज डालने के बाद इस पर डाल लेंगे हम थोड़े से बारीक कटे हुए टमाटर। तो देखिए टमाटर को बारीक छोटा कट कर लिया है मैंने इस तरह से।
अब टमाटर डालने के बाद अब हम इस पर डाल लेंगे बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल रही हूँ मैं इस पर।
तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने एक बारीक, एक हरी मिर्च को बारीक सा कट कर लिया है और बारीक कटी हुई हरी मिर्ची डालने के बाद तो देखिए यहाँ पर मैंने थोड़ी सी लाल मिर्च और थोड़ा सा चाट मसाला और थोड़ा सा ज़ीरा ज़ीरा पाउडर हम इसके ऊपर से डाल लेंगे इस तरह से। तो देखिए इससे बहुत ही चटपटापन आएगा यहाँ पर चाट मसाला डालने से, तो ज़रूर से डालिए आप इसके ऊपर से। और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, मैंने ले ली है हरी चटनी, तो ये इंस्टेंट हरी चटनी है। तो देखिए मैंने थोड़े से दही में थोड़ा सा हरा धनिया, थोड़ा सा पुदीना और एक हरी मिर्च और चार से पाँच लहसुन की कलियों को पीस लिया और दही में मिक्स कर लिया। तो वो हरी चटनी मैंने इंस्टेंट इसमें डाल दी है एक चम्मच। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं इसमें डाल रही हूँ इमली की खट्टी मीठी चटनी, जिससे फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा फ्रेंड्स, चटपटी सी हो गई है और ये खट्टे मीठी दाल हमारी बनेगी, बहुत ही मज़े की बनेंगे। तो देखिए इसके ऊपर से मैंने डाल ली है एक चम्मच खट्टी मीठी चटनी और इसके ऊपर से डाल लेंगे थोड़ा सा हरा धनिया डाल लेंगे और थोड़ा सा नींबू का रस डाल लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये सारी चीज़ें डालने से ना हमारी दाल बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी, चटपटी भी होगी, खट्टी भी होगी, मीठी भी होगी और बहुत ही मज़े की हमारी दाल बनकर रेडी हो गई है फ्रेंड्स। और उसके ऊपर से थोड़े से सेव डाल लेंगे। तो यहाँ पर हमारी दाल बनकर रेडी है फ्रेंड्स। तो इसके साथ हम रख लेंगे जो पकवान को हमने फ्राई कर लिया है ना, वो पकवान रख लेंगे इसके साथ। और यहाँ पर इसके साथ हम इसको रखेंगे इमली की चटनी रख लेंगे इसके साथ और बारीक कटी हुई प्याज रख लेंगे, बारीक कटे हुए टमाटर रख लेंगे और नींबू रख लेंगे और इसको सर्व कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर रेडी है हमारा दाल पकवान बनकर, बहुत ही मज़े का बना था फ्रेंड्स, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी बना था। तो आप भी ना इस तरह से ज़रूर से बनाइए फ्रेंड्स और मुझे कमेंट्स में बताइए आपको रेसिपी कैसी लगी। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको बताऊँगी एक पकवान को तोड़कर कि कितने ये क्रिस्पी बने हैं। तो ये फ्राई होने के बाद फ्रेंड्स सॉफ्ट रहते हैं, जब ये ठंडे हो जाएंगे ना तो ये अच्छे से बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बन जाते हैं और इसको आप स्टोर कर सकते हैं फ्रेंड्स। कम से कम ये आठ से दस दिन आप ये पकवान को स्टोर कर सकते हैं फ्रेंड और ये बहुत ही क्रिस्पी भी रहेंगे और बहुत ही ज़्यादा मज़े के भी बनेंगे। तो देखिए मैं आपको बताऊँगी। तो फ्रेंड्स देखिए, आप ये दाल पकवान को ना एक बार एक इस तरह से ज़रूर से बनाइए फ्रेंड्स और मुझे कमेंट्स में बताइए कि आपको रेसिपी कैसी लगी। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारे ये पकवान कितने अच्छे क्रिस्पी बने हैं ये और बहुत ही ज़्यादा मज़े के बने थे फ्रेंड्स। तो इंशाअल्लाह बहुत ही जल्द इसी तरह की कोई आसान और मज़ेदार रेसिपी आपके साथ शेयर करूँगी। तब तक के लिए दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।